Hello everyone welcome to zkvlogs today we are going to see the online procedure for renewal of council certificate of homeopathy so let's get started so first we will go to google search engine in mch mumbai search after searching after searching for mch mumbai .org select this page after searching for renewal click and select jjjjjjjj jjjjjjjjjjjd zkjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjj Çok nd auki c उसको हम सेव करके रख ले तो जैसे कि मैंने अकाउंट अल्रेट ही बना के रख रहा हूं तो मैं यहां पर यूजर नेम डिरेक्ली डाल दूँगा पासवर्ड देन लॉग इन चलो यहां पर रेजिस्ट्रेशन नमबर पूछ रहे है तो रेजिस्ट्रेशन नमबर जो सर्ट्रेशन नमबर होता है वह इसमें डाल दें रेजिस्ट्रेशन डेट रेजिस्ट्रेशन डेट चलो हम यहां पर डालेंगे यहां पर बडड़ डालेंगे सब में बोलते हैं इसको भी ओके आप यहां पर देख सकते हैं प्लीज रीड और इंस्ट्रक्शन केरिकली बिफॉर अपलाएं जो इस बॉक्स दिखा रहा है यह मैंडिटरी है प्रस्ट्र डिटेल चेंज नहीं करना है चेंज़ अफ नेम अगर हैं परण दालने और उसके साथ हमें नेम्ज का जो भी प्रूफ है वह भी ऐटेच्च करना होगा अड्रेस अगर चेंज करना है तो ओके मैं अपीस एक बार बता देता हूं आप दॉपको नीचे आएंगे तो यहां पर clearly दिखेगा upload following documents तो आप देख सकते candidate का recent photo, candidate के signature, registration certificate, front side, registration certificate back side, id proof, id proof में अधार card, address proof में अधार card, light bill, light bill, telephone bill उसके बाद में मेरे certificate, gadget और affidavit जो की married person के लिए और name change लोगों के लिए है, affidavit, stamp, i-card का xerox और fir copy तो जो star mark है, वो mandatory है तो इसको हम अभी upload कर गेंगे, file size का limit दिया है, 400 kb, candidate का पहले photo डाल लेता हूं है, इसको one by one upload कर ले, इसको बाद upload, चलो हो गया ये, then candidate का signature, upload, then registration certificate का front side, चलो ये भी हो गया, registration certificate का back side भी attach कर लेता हूं है, चलो back side भी हो गया, अभी अधार card का ID proof के लिए में अधार card ले ले लेता हूं है, अधार card मैंने भी upload किया, चलो ये हो गया, अभी address proof के लिए में attach कर लेता हूं, वापिस अधार card, और एक चीज, icard xerox, ये भी attach कर देता हूं, तो ये files तो upload हो चुके हैं, वापिस एक बाद check कर लेता हूं, अधार card कर देता हूं, तो टोटल फीज अमाउंट है 1600 रुपीज, तो चलो मैं भी capture डाल लेता हूं, यहां पर, चलो submit बोल देता हूं अभी, तो चलो ये application, प्रोसीड हो चुका है, अभी सिर्फ payment करना बाकी है, I think, वी रैप्लिकेशन करके देख सकते हैं हम लोग, तो नाम चेक कर ले, प्रोफाइल चेक कर ले, वापिस एक बार, email id, mobile number, address, then इसको print कर लेते हैं एक बार, तो देख सकते हैं आप कि यहां पर, प्रिंट application कर लिया हमने, तो यह application number, note कर ले, future के लिए, तो next process है, sign out कर लेंगे, sign out करने के बाद, आप देख सेकते हैं आपर, कि login बोल रहा है, यहां पर नीचे आए, नीचे आने के बाद, click to pay now, तो click करेंगे, तो यहां पर नीचे आके हाँ, I have read and accept, proceed कर ले, proceed करने के बाद, यहां पर आएगा, MCH fees select कर ले, application number, तो यहां पर application number मैंने डाल दिया, MCH fees select के, submit बोल देंगे अगी, कर दिया, औो गाद, एक कर दические more आतस, पर नीचे में, क्लिब tendency। हिए खरागे जा जचे एगाजांने सम्तकiness Kyesun, मि चेंज़े खरागें, पहां आत दिया, क्लीम कर आए जाएग उने अने करेंगे, अवाभाङ़ें यार को onze और आरब हैश़ीज मैंने कितेों Submit, Confirm, Confirm करने के बाद bank select करना है Bank select करने के बाद debit card से पूछेगा debit card select करो card type इसके बाद card number month expiry इसके बाद CVV इसके बाद name on card capture इसके बाद capture इस सब होने के बाद pay पर click करूँगा मैं भी पर click करने के बाद proceed इसके बाद OTP डाल दूँगा Submit करने के बाद payment successfully हो चुका है इसके लिए मैं पहले जाओंगा payment history पर payment history पर जाने के बाद मैं पूरा detail डाल दूँगा submit बोल दूँगा confirm बोल दूँगा print तो ले लिया मैंने तो यह print और application print then registration certificate ID का xerox यह सब चीज़े हमें courier करना है homeopathy council Mumbai जो ford पर है वो address पर address पूरा मैं description box में डाल दूँगा तो यह सब post करें post करने के बाद वो पीछे renew करके दे देंगे तो देखते रहे है जेट के व्लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू